Congress अध्यक्ष पद के लिए आज से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो रही है। गांधी परिवार से इस बार कोई नामांकन नहीं कर रहा है। आपको बता दें कि अध्यक्ष पद के लिए पांच नेता नामांकन कर सकते हैं, ऐसी खबरें हैं। अध्यक्ष की रेस में सबसे आगे अगर कोई नाम है तो वो है राजस्थान के मुख्यमंत्री Ashok Gehlot का। तो आज से नॉमिनेशन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। तीस तारीख तक ये नामांकन की प्रक्रिया चलेगी। इसके बाद में अगर एक से ज्यादा नॉमिनेशन आते हैं तो चुनाव होंगे। और पहली बार ऐसा हो रहा है देश के इतिहास में कि गांधी परिवार की तरफ से कोई नॉमिनेशन नहीं होगा। अध्यक्ष पद के लिए पांच नाम चर्चा में है, लेकिन रेस में अगर कोई नाम सबसे आगे है तो वो है Ashok Gehlot का।
Congress होगी गांधी परिवार से आजाद, बिना गांधी परिवार किसे मिलेगी कमान? क्या पर्दे के पीछे से चलेगा असली खेल? कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए आज से नामांकन शुरू हो जाएगा, लेकिन इस बार सोनिया, राहुल या प्रियंका में से कोई भी अध्यक्ष पद के लिए चुनाव नहीं लड़ेगा। यानी अब कांग्रेस गांधी परिवार से आजाद हो जाएगी। फिलहाल अध्यक्ष पद की रेस में चार वरिष्ठ नेताओं के नाम सबसे आगे हैं। उनमें गहलोत के सिर ताज सजना लगभग तय है। गहलोत ने भी साफ कर दिया कि मैं कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए जल्द ही नामांकन दाखिल करने के लिए तारीख तय करूंगा। उन्होंने कहा, देश की वर्तमान हालात को देखते हुए विपक्ष को मजबूत करने की सख्त जरूरत है।
हाँ, डेट तो मैं फिक्स अप जाके करूंगा, पर मुझे ये तय है कि मुझे कंटेस्ट करना है। मुझे उम्मीद है कि जो हालात देश के हैं उसके लिए प्रतिपक्ष का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है।
कांग्रेस अध्यक्ष पद की रेस में गहलोत के साथ साथ शशि थरूर, मनीष तिवारी और दिग्विजय सिंह का भी नाम है, लेकिन इसे महज औपचारिकता बताया जा रहा है। सूत्रों पर यकीन करें तो गहलोत ही राहुल और सोनिया की पहली पसंद है। कांग्रेस अध्यक्ष के लिए राहुल गांधी ने कुछ नसीहतें पहले ही दे दी थी।
It is a belief system. So my advice would be that whoever becomes Congress president should remember that he represents a set of ideas, he represents a belief system, and he represents a vision of India.
Ashok Gehlot को पार्टी की बागडोर देकर गांधी परिवार एक तीर से दो निशाने लगाने की फिराक में है। एक तो पर्दे के पीछे से बागडोर गांधी परिवार के हाथ में ही रहेगी, साथ ही परिवारवाद के आरोप से भी कांग्रेस को छुटकारा मिलेगा। Bureau report, Zee Media.